चलिए, घर बनाने का प्लान आसान बनाते हैं। अगर आपका फ्लोर प्लान एक भूल भूलाया जैसा लगता है, तो आप सही जगह पर हैं। सबसे पहले, अपने प्लॉट का एक सही नक्षा ले लें। ये आपका आधार है, जो आपको जमीन की लंबाई चोड़ाई और उसकी सीमाएं बताएगा। इसे मापने के टेप और कमपास से नाप लें। अब अपने घर का बेसिक ल्याउट तै करें। सोचिए आपको कितने कमरे चाहिए और वो कहां होंगे। लिविंग रूम, किचिन, बेडरूम, सब को जगह दीजिए। अब इसे स्केल के हिसाब से छोटा करें। जैसे कागस पर 8 सेंटीमीटर, असल में 8 मीटी सर्ग। 8 मीटर के बराबर, जरूरत के हिसाब से इसे एडजस्ट करें। अपनी दीवारें और दर्वाजे बनाईए। अंदर की और बाहर की दीवारों को साफ तोर पर दिखाईए। और दर्वाजे और खिड़कियां कहां होंगी, ये भी तै करें। फरनीचर और फिक्सचर मद भूए। इससे जगह को अच्छे से इस्तिमाल करने में मदद मिलेगी। विजली के तार और प्लंबिंग का भी प्लैन बनाईए। इससे निर्मान के दौरान परेशानी नहीं होगी। अपने प्लैन को दोबारा देखें और जरूरत के हिसाब से बदलाव करें। किसी प्रोफेशनल से सलाह लेने से ये पक्का हो जाएगा कि आपका प्लैन सही मानकों पर है। अब अपना प्लैन सौफ्टवेयर से या हाथ से बनाईए। और अगर जरूरत हो तो इसे अप्रूव करवाईए। AutoCAD जैसे टूल्स या फिर सिंपल ग्राफ पेपर काम आ सकते हैं। बस हो गया। आपके घर का बेसिक प्लैन तयार है। खुश्याँ मनाईए।